हिमाचल के चमबा जिला में मनी महेश यातरा से लोट रहे शुरद धालूं की ब्रेजा कार सिंदवा पुल के पास रावी नदी में गिर गई हाथसे में कांगडा जिला निवासी दो लोगों की जान गई है दोनों के शव कड़ी मशकत के बाद रावी नदी से निकाले गए शव गाड़ी में थे पानी का बहाव तेज होने के चलते गाड़ी को नहीं निकाला जा सका है हाथसा पुलिस थाना भर मौर की गहरा पुलीस चौकी के तहथ हुआ है बतादें कि सुदेश निवासी जसूर और चरण जीत सिंग निवासी खन्नी जिला कांगडा कार में मणी महिश यात्र से लोट रहे थे कार चरण जीत चला रहा था, गेहरा में सिंधवा पुल के पास, चालक कार से नियंतरन खो बैठा और कार रावी नदी में गीर गई मामले की सूचना मिलने के बाद गेहरा पुलिस चौकी से पुलिस टीम मौके पर पहुची और कड़ी मशक्कत के बाद शवों को नदी से निकाला हिमाचल और देश दुनिया से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN24 News, चॉइस ओफ हिमाचल के साथ